Jharkhand News में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। ओमिक्रोन अलर्ट, जरूरत पड़े तो लगाए नाइट कर्फ्यू। केंद्र ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से कहा है कि कोरोना वायरस का ओमिक्रोन स्वरूप डेल्टा की तुलना में कम से कम तीन गुना अधिक संक्रामक है और आपातकालीन संचालन केंद्रों को सक्रिय किए जाने के साथ ही जिला एवं स्थानीय स्तर पर सख्त एवं त्वरित रोकथाम कार्रवाई की जानी चाहिए। बता दें, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लिखे पत्र में केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने परीक्षण और निगरानी बढ़ाने के अलावा रात में कर्फ्यू लगाने, बड़ी सभाओं का सख्त नियमन, शादियों और अंतिम संस्कार कार्यक्रमों में लोगों की संख्या कम करने जैसे रणनीति निर्णय को लागू करने की सलाह दी है। झारखंड में किसी का सामाजिक बहिष्कार भी होगी मॉब लिंचिंग। झारखंड विधानसभा में मॉब लिंचिंग विधेयक मंगलवार को सदन से ध्वनि मत से पारित हो गया। बता दें, विपक्ष के सदस्य इसे प्रवर समिति में भेजने के लिए कई संशोधन लेकर आए थे। आंशिक संशोधन के बाद विधेयक विपक्ष के बहिष्कार के बीच सदन से पारित हो गया। इसके तहत अब किसी का सामाजिक या व्यावसायिक बहिष्कार करना भी मॉब लिंचिंग कहलाएगा। बता दें, दो या दो से अधिक लोगों द्वारा हिंसा करने पर इसे कानून की नज़रों में मॉब लिंचिंग माना जाएगा। मॉब लिंचिंग में मौत होने पर दोषी को आजीवन कारावास और पाँच से पच्चीस लाख तक के जुर्माना की सजा होगी। आधार कार्ड की फोटोकॉपी और अंगूठे के निशान से चार हजार महिलाओं के नाम पर फर्जी निकासी। गांव की गरीब भोली भाली महिलाओं को ऋण दिलाने के नाम पर नॉन बैंकिंग से लाखों रुपए निकाल लिए जाने का मामला प्रकाश में आया है। बता दें, दलाल के चक्कर में पड़कर महिलाएं कर्ज के दलदल में फंसती रही। फर्जीवाड़े का यह खेल पिछले दो वर्षों से चल रहा था, लेकिन इसकी जानकारी महिलाओं को तब मिली जब रुपए जमा करने का तगादा उनके पास आने लगा। बता दें, मंगलवार को गढ़वा के श्री बंशीधर प्रखंड स्थित पिपरडीह पंचायत भवन में बड़ी संख्या में ग्रामीण महिलाओं ने एकत्र होकर इस फर्जीवाड़े का भंडाफोड़ किया। ठंड के कारण स्कूलों के समय में परिवर्तन की मांग। शीतलहर के कारण स्कूल आने में ठिठुर रहे बच्चे विद्यालय की समय में परिवर्तन की मांग को लेकर झाविमो पूर्व जिला अध्यक्ष दिलीप मिश्रा ने मुख्यमंत्री को ज्ञापन सौंपा। पत्र में उन्होंने कहा है कि खूंटी जिला सहित झारखंड राज्य के सभी जिलों के सरकारी, गैर सरकारी, सरकारी मान्यता प्राप्त प्राइवेट स्कूल और अल्पसंख्यक विद्यालयों में पठन पाठन के समय सारणी में बढ़ते शीतलहर की प्रकोप के कारण समय को छात्र हित में बदलने के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से आदेश जारी कराने का अनुरोध किया है। बता दें, उन्होंने कहा है कि अभी संपूर्ण झारखंड में शीतलहर का प्रकोप है।
सीएम हेमंत की भाभी सीता सोरेन झारखंड सरकार के खिलाफ बैठी धरना पर। झामुमो प्रमुख शिबू सोरेन की पुत्रवधू सीएम हेमंत सोरेन की भाभी और जामा से विधायक सीता सोरेन बुधवार को अपनी ही सरकार की नीतियों के खिलाफ विधानसभा के द्वार पर धरने पर बैठी। उन्होंने कहा कि मैंने विधानसभा में जो सवाल किया है, सरकार से संतोषप्रद जवाब नहीं मिला है। हम जल, जंगल, जमीन की सुरक्षा को लेकर सदन में आए हैं। उन्होंने कहा कि सीसीएल की अम्रपाली परियोजना में वन भूमि पर अतिक्रमण किया जा रहा है, अवैध तरीके से कोयला की ढुलाई हो रही है। आरोप लगाया कि सदन में सरकार गलत जवाब दे रही है। सरकार से मांग की है कि सीसीएल ने जो अतिक्रमण किया है उसे मुक्त कराया जाए। झारखंड में ठंड से राहत नहीं। मौसम विभाग ने कहा है कि अगले 48 घंटे तक स्थिति ऐसी ही रहेगी, इसके बाद तापमान चढ़ सकता है। हालांकि उसके बाद अगले तीन चार दिनों में तापमान में धीरे धीरे दो से चार डिग्री बढ़ने की संभावना है। इस दौरान सुबह में कोहरा और धुंध और बाद में सामान्य रूप से आसमान साफ रहेगा। वैसे राज्य के अधिकांश जिलों का न्यूनतम तापमान मंगलवार को 10 डिग्री सेल्सियस से कम रहा। सबसे कम तापमान बोकारो थर्मल और मेदिनीनगर का रहा। झारखंड स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड का गठन। वन एवं पर्यावरण विभाग ने स्टेट वाइल्ड लाइफ बोर्ड का गठन किया है। इसमें वन एवं वन प्राणी संरक्षणविद व पर्यावरणविदों को रखा गया है। बता दें कुल 10 सदस्य बोर्ड में रखे गए हैं। अनुसूचित जनजाति सदस्य के रूप में रांची यूनिवर्सिटी के मानव शास्त्र विभाग के पूर्व डॉक्टर कर्मा उरांव और रांची महिला कॉलेज के भूगोल विभाग की सहायक प्राध्यापक डॉक्टर सुनीता लिंडा को रखा गया है। रांची के तीन जगहों पर बनेंगे विधायक आवास। रांची में तीन जगहों पर विधायक आवास बनाए जाएंगे। बता दें बैठक में विधायक नवीन जायसवाल, समरी लाल, राजेश कच्छप भी मौजूद थे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पदाधिकारियों से कहा कि एक ही जगह पर विधायक आवास बनाना संभव नहीं होता है तो अलग अलग जगहों पर बनाया जाए। इसके लिए सभी सीओ और डीसी जगह चिन्हित कर बताएं। एक सुझाव यह भी आया कि पलामू, लोहरदगा, गुमला, लातेहार और सिमडेगा से आने वाले विधायकों के लिए सिमलिया में, कोल्हान व खूंटी से आने वाले विधायकों के लिए कांके के चुट्टू में, संताल परगना व उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के विधायकों के लिए टोनको में आवास बनाए जाएं। गढ़वा में अवैध कोयला खनन। गढ़वा जिले के सुदूरवर्ती भंडरिया थाना क्षेत्र की नक्सल प्रभावित हरता व कुरुन गांव की सीमा पर स्थित बहमनवा नदी के दोनों किनारों पर कोयले का अवैध खनन किया गया है। बता दें इस दौरान कोयले का खनन कर इसकी ढुलाई की गई है। इधर रविवार को माफियाओं ने अवैध खनन में लगी पोकलेन मशीन हटा ली है और ट्रैक्टर से ढुलाई भी बंद कर दी है।
आरक्षण को लेकर कोडरमा में आजसू ने खोला मोर्चा। 27 प्रतिशत पिछड़ा वर्ग आरक्षण को लेकर मंगलवार को आजसू के राज्यव्यापी कार्यक्रम के तहत जिला मुख्यालय के समक्ष उपवास सह धरना कार्यक्रम का आयोजन हुआ। बता दें, कार्यक्रम में केंद्रीय महासचिव संतोष सहाय, आंदोलनकारी केंद्रीय कमेटी सदस्य अजीत मुख्य रूप से उपस्थित हुए। ट्रेनों में सफर हुआ आसान। यात्रियों की सुविधा को देखते हुए ट्रेनों में अनारक्षित कोच की व्यवस्था उपलब्ध कराई जा रही है। इसे लेकर कई ट्रेनों में अनारक्षित कोच होंगे। अनारक्षित कोच की व्यवस्था नहीं होने से यात्रियों को काफ़ी परेशानी होती थी। बता दें, अंतिम समय में ट्रेन में यात्री को टिकट नहीं मिल पाता था। साथ ही सफर करना भी सस्ता होगा। ट्रेन संख्या अठारह छः सौ इकतीस रांची चोपन एक्सप्रेस ट्रेन में सामान्य श्रेणी के पाँच कोच तथा दो एसएलआर कोच 22 दिसंबर से अनारक्षित कर दिए गए हैं। कोच संख्या डी छः से डी दस एवं डीएल एक और डीएल टू में यात्री अनारक्षित टिकट लेकर यात्रा कर सकते हैं। home guard भर्ती में जमकर हुई धांधली। हजारीबाग जिले में लंबे अंतराल के बाद बारह सौ अड़सठ पदों के लिए हो रहे होमगार्डों की बहाली में बड़े पैमाने पर धांधली की गई थी। बता दें, हजारीबाग उपायुक्त के निर्देश के आलोक में पारदर्शिता बरतने के उद्देश्य से प्रत्येक संख्या रिजल्ट का प्रकाशन होता था और जिला प्रशासन अपने वेबसाइट पर इसे प्रकाशित भी करती थी, परंतु इसी सूची में बड़े पैमाने पर अंतिम समय में संबंधित पदाधिकारियों द्वारा फेरबदल किए गए और निम्न नंबर वाले पास और उच्चतम योग्यता वाले फेल हो गए। औपबंधिक सूची जारी होने पर अभ्यर्थी से आपत्ति मांगा गया था। ऐसे में अनियमितता को लेकर उपायुक्त कार्यालय को इक्यासी आवेदन प्राप्त हुआ था। जांच में सभी आवेदन सही पाए गए और भारी पैमाने पर धांधली के पोल खुली है। तीसरी लहर से पहले होगा पूर्ण टीकाकरण। गढ़वा गढ़वा सदर अस्पताल परिसर स्थित सिविल सर्जन कार्यालय के सभागार में मंगलवार को एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। इसमें निजी अस्पताल के संचालकों ने भाग लिया। बता दें, कार्यशाला में कोविड रोधी टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने तथा नीति आयोग के निर्देश को लेकर विस्तृत चर्चा की गई। मौके पर अपर मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर जेपी सिंह भी उपस्थित थे। स्कूली बच्चे डायन कुप्रथा के जागरूकता एम्बेसडर बनेंगे। झारखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन ने कहा है कि इक्कीसवीं सदी में भी डायन कुप्रथा के जरिए महिलाओं से असमानता और भेदभाव का दौर जारी है, जो दुखद है। जागरूकता व शिक्षा की कमी ऐसी कुप्रथाओं को बढ़ावा देती है। हमें स्कूली बच्चों को डायन कुप्रथा को समाप्त करने के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में तैयार करना चाहिए, जो गांव में हमारे जागरूकता एम्बेसडर होंगे। सभी विभागों को साथ मिलकर हर गांव में शिक्षा, जागरूकता, स्वास्थ्य सेवाओं को सुदृढ़ करने की जरूरत है और हर गांव में महिलाओं को सशक्त बनाने की जरूरत है।
पाला गिरने से किसान परेशान, सब्जी की खेती तबाह। पूरा झारखंड इन दिनों भीषण शीतलहर की चपेट में है। बता दें, प्रदेश की राजधानी रांची के कांके इलाके में बुधवार सुबह एक डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। कड़ाके की सर्दी अब किसानों पर कहर बनकर टूट रही है। बता दें, सब्जी की खेती करने वाले किसानों को व्यापक नुकसान उठाना पड़ रहा है। पाला गिरने की वजह से आलू, गोभी और बैगन की खेती का तगड़ा नुकसान पहुंचा है। साथ ही चने की फसल भी बर्बाद की कगार पर है। बता दें, मौसम के तल्ख तेवर को देखते हुए किसानों ने सरकार से मुआवजे की मांग की है ताकि आर्थिक नुकसान की भरपाई की जा सके। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। Thank you.